के साथ ये आपको लॉंग पोजिशन बिना नहीं है त्विंटी वन थर्टी के टागेट के लिए ओके इंटर ग्लो एविएशन पर आपका काफी स्ट्रॉंग कन्विशन है हाई टिकेट साइज आइटमस में आपको एक इंडिगो पर नज़र रखनी है दूसरा आप नज़र रखी का अपॉलो पर बट मैं सिर्फ कहला हूँ नज़र रखने के लिए क्यों क्योंकि कोई भी स्टॉक जब अपने 20 डेमा को क्रॉस करने के वर्ज पे होता है कगार पे होता है छोर पे होता है तो वो 46.38 मैं प्राइस नोट कर लेता हूँ लेकिन मैं इसलिए यहाँ पर कुछ कमेंट करने से बच रहा हूँ क्योंकि अपोटो हॉस्पिटल के आगे दो बड़े एवरेज ख़ड़े हैं और वो हैं 100 और 50 लेकिन मानस जड़ा इन फेक्ट राजेश जी जड़ा आप देखेगा स्कीन पर दो कॉमिनेशन को देखिए एंटी पी सी एंट टाटा पावर ये दो अच्छा करते वे टोड़ेंट का भी कंट्रिबूशन है बट आई थिंक देरिविटिस में ज़्यादा हैवी ये दो स्टॉक्स हैं और दूसरा है SBI केंट बैंक इन में से ज़्यादा इंप्रेस क्या कर रहा है आपको विरिंज अगर पावर सेक्टर की बात करें तो टाटा पावर टाटा पावर मुझे लगता है कि यहां पर जिस तरह से स्ट्रेंथ शो कर रहा है उस लिहाद से अगर आप देखे तो 292 से लेकिट 295 तक का एक सब्सक्राटा पावर में मिल सकता है तो टाटा पावर में लॉंग होगा तो स्टॉप लोगा का लेकिन अगर पी एस बैंकिंग की बात करें तो डेकरे मुझे लगता कि सबसे बढ़िया जो है वह स्टेट बैंक फिंडिया फासो दष और आजी इसका सपोर्ट जोन है और जो सप्लाइं वहां सब्लाइं वहजा वहां सब्सक्राइब अच्व पर यहां पे बडिया ब् आपका प्रिफॉर्ड ट्रेड क्या है पाशिर नजर है अपलो हॉस्पिडल पर लेकिन विरे जी ने बिल्कुल सही कहा थोड़ा साइक हैं पर हडल है लेकिन ये मार्केट में थोड़ा कॉंट्रा अगर काम करना या कॉंट्रा सोच रखनी है तो अपलो हॉस्पिटल एक चाराजार आठ्टो तक जाएगा तो रिस्ट रिवाड जो बैटता है एज ट्रेडर वो अपलो हॉस्पिटल में बढ़िया है तो मेरा पेला पिक रहेगा अपलो हॉस्पिटल टीवीरो ने बात छेडी थी और आगया ये पिक अपलो हॉस्पिटल का सत्पुते साब की तरफ से गावा सर